हिमाचल से मौनसून भले ही विदा हो गया हो लेकिन खरा मौसम का दोर लगातार चल रहा है परदेश में एक आएक मौसम के करवट बदलने से उंची पहाड़ियों पर जहां बरवारी हुई बहीं परदेश के अधिकांश क्षेत्रों में भारी बारिश हुई बीते 24 गंटों से परदेश के निचले क्षेत्रों में जहां जमा जम बादल बरस रहे हैं बहीं पहाड़ों पर बरवारी और बारिश होने से तापमान में बारी गिरावट दर्स की गई है जिससे समूचा परदेश शीत लेहर की चपेट में आ गया है रवी बारात को स्पिती बैली रोहतांग साइद उंचाई वले क्षेत्रों में बर्फ ने स्पेच चादरोड ली बारालाचा कुंजम पास मनाली लौल स्पिती दोलादार और चंबा की उंची चोटियों के लाबा मनी मेश में ताजा हिम पात हुआ खरा मौसम के चलते रोहतांग दर्रे में प्रटकों के जानी पर प्रशाशन ने अगले आदेशों तक रोक लगा दी है मौसम बेग्यानिक संदीब कुमार का कहना है कि बीते 24 गंटे से परदेश के निचले हिस्सों सहीत उपरी क्षेत्रों में बारी बारिश हो रही है और आज भी बारिश और बरवारी का दोर जारी रहेगा बारिश बरवारी के चलते ताफमान में गिरावट आई है जिससे परदेश के कई जिलों में ठंड़ वड़ गई है उन्होंने कहा कि मंगलबार से मौसम साफ हो जाएगा यह जो बारिश के अधिकाश लाको में रेन्वड अक्टिवट की गई है मैक्सिम जो रेनकॉल है वह आपके शांग्ला में 36.8 mm बारिश रेको रेकोंटिव्ड थो डिस्टिक्स अर इक्टिवटी रेनकूल है जिसमें कि आपके जो डिस्टिक्स हैं आपे किनौर, कुलू, शिम्ला और यहां पे moderate rainfall activity होई है अब आपके डिस्टिक्स में light to moderate होई है पिछले 24 गंटे में जो हंसा में 2.5 cm स्नोफ़ाल कोड़ किया गया है अगर हम अभी 24 गंटे से बात करें तो जो मैक्सिम्म टेंपरेटर्स हैं वो अभी 24 गंटे में देखें को अलड़ी वह एरवेज 8 डिग्री से फॉल किया है जो की सामाने से 4 डिग्री कम चल रहे हैं उनिस तारिक से मौसम साफ होने का पूर अनुमान है और उसके चलते हुए जो मैक्सिम्म टेंपरेटर्स हैं वो एरवेज 3 से 4 डिग्री राइस करेंगे ओवर रस्टेट जो रेंफल एक्टिविटी है वाजपुए प्रदेश में जाई रहेगी और जो अलर्ट जारी किया है हैवी रेंपॉल का वो हमने सोलन, सिनमा और शिमल से प्रवीन मुक्ता